हाई गाईज कैसे हैं आप सब भयोग सब मज़े में हैं एक बार फिर चापा स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल ग्यान के सागर ऑफिशल में तो काईज आज आप लोगों के लिए बहुत ही इंपार्ट अपडेट लेकि आया हूं क्योंकि जी कैसे भी ने कुछ रिकूर्म को प्रेस करने के बाद आल नोटिफिकेशन को अन करना बिल्कुल न बूलना तो गाईज चलते हैं ओफिशल नोटिफिकेशन की तरफ तो गाईज यह है नोटिफिकेशन और आप देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है गोवर्मेंट आफ जमू एंड कश्मीर जेके लिखान नोटिफिकेशन नमबर इसके बाद काईज आवन से बात करते हैं यहां पर बोला गया है कि जो लास्ट टीट थी आप पर आनलाइन एप्रिकेशन फार्म की तो उस डेट को एकस्टेंट कर दिया गया है तो कब तक कर देए गया है वो सब को डिसकर्स करते हैं क्यो लिखा होए है तो आप नोटी टॉटिवान डेट जिसकी छेविस को यह फॉर्म निकले थे फार्द एलिजिबल पार्ट पार्टिस्पेंट आप सेलेक्शन प्रोसेश यूटी डिविजिंग पोस पते वैरियस कड़ेगरी इन डिफरेंट पार्मेंट अलाइलग डिपार् 12-5-2021 जिप लास्ट पहली जो डेट इकले थी जुट इसमें बताया गया था कि 12.0021 को इसकी लास्ट एक्सेंट करके कब तक कर दिया गया था 20.0021 तक कर दिया गया था लेकिन इसके बद गाज क्या हुआ हुआ वेरस तद जमू एंड किसमें सेलेक्शन बोर्ड हैस कर दिया जाए विव इन लॉक्डों कि वज़ा से लॉक्डों की वज़ा से एक्सेंट कर दिया जाए इसके बाद क्या दिया गया है इस मैटर पर एक्जान किया बोर्ड ने देखा और उन्होंने डिसाइड किया कि एक्सेंट आप्लाइन अप्लिकेशन फर्म की डेट को एक्सेंट कर दिया गया है जो बहुत सारे पोस्ट्रों के लिए है तो वह क्या है गाइस अब नाव दिर्फोर इता लाइट अब गाइस इसकी जो लास देट है तो इसकी लास देट को एक्सेंट करके 10-6-2021 कर दिया गया है तो क्योंकि पहले जो गाइस थी वह बीस पांच तो हजार इकिस को थी तो आप इसको एक्सेंट करके 10-6-21 तक कर देगा है तो मैं रिद करता हूं कि वीडियो पसंद आगे वीडियो को जुरूर सबके साथ शेयर करें